क्रिस्टियानो रोनाल्डो ये नाम सुनते ही एक ही चीज ज्याद आती है फुटबॉल में जबरदस्त टैलेंट, पाँच चैंपियन्स लीग टाइटल, पाँच बैलोन डियोर अवार्ड, अपने करियर में आठ सौ से भी ज्यादा गोल उनका सफर एक साधारन शुरुआत से लेकर ग्लोबल स्टार बनने तक का असाधारन समर्पन, द्रिड़ता और उत्कृष्टता की अटूट खोज की कहानी है उनकी कहानी खेल की सीमाउं से परे है, जो दुनिया भर में लाखों लोगों को प्रेरित करती है वह मानव क्षमता के शिखर का प्रतिनिधित्व करते हैं, ये साबित करते हैं कि अटूट प्रतिवधता से सबसे महत्वा कांक्षी सपने भी पूरे हो सकते हैं उनका प्रभाव फुटबॉल के मैदान से कहीं आगे तक फैला हुआ है, क्योंकि वह सामाजिक कारणों को आगे बढ़ाने और सकारात्मक बदलाव को प्रेरित करने के लिए अपने प्रेटफॉर्म का लाब उठाते हैं पुर्तगाली द्वीप मडेरा में जन में रोनाल्डो का बच्पन उनकी वर्तमान जिंदगी की चकाचौंद और ग्लैमर से को संदूर था एक साधारन घर में पले बढ़े उन्होंने अपने तीन भाई बहनों के साथ एक ही कमरा शेयर किया फुटबॉल उनका सहारा बन गया एक ऐसा जुनून जिसने उनके अंदर विपरीद परिस्थिक्यों पर काबू पाने की तीब रो इच्छा जगा दिए उन्होंने फंचल की धूल भरी सड़कों पर अपने कौशल को निखाया उनकी प्रतिभा कम उम्र से ही साफ दिखाई देती थी बारह साल की उम्र में उन्होंने मुख्य भूमी पूर्टगाल में अपने फुटबॉल के सपनों को पूरा करने के लिए अपने परिवार के आराम को छोड़ दिया और स्पोर्टिंग सीपी अकादमी में शामिल हो गया अलगाव चुनोति पूर्म खा लेकिन उनके धृड़ संकल्प में उन्हें होसला दिया रोनाल्डो की सफलता कोई दुरगटना नहीं है यह लगभग एक महान परिश्रम और शारीरिक और मानसिक कंडीशनिंग के प्रफी अटूट प्रतिबधता का परिणाम है उनका प्रशिक्षन नियम पौरानिक है जो मानविय सहनशक्ति की सीमाओं को आगे बराता है वह प्रत्येक सत्र को उसी तीवरता के साथ लेते हैं जैसे एक मैच वह हमेशा सुधार की तलाश में रहते हैं उनका आहार साबधानी पूर्वक नियोजित है उनके शरीर को उच्चतम स्तर पर प्रदर्शन करने के लिए आवश्यक पोशक तत्वों से भरपूर है लेकिन उनका समर्पन शारिरिक से कहीं आगे तक फैला हुआ है वह ध्यान और विजुलाइजेशन टकनीकों का अभ्यास करते हुए मानसिक द्रढ़ता के महत्व को समझते हैं ताकि दबाव में ध्यान और संयम बनाए रखा जा सके चका चौंध भरे फुटवर्क और रिकॉर्ड तोड़ गोल के पीछे एक दयालू इंसान है रोनाल्डो का फुटबॉल के मैदान पर प्रदर्शन जितना अद्वितिय है उतनी ही उनकी दयालूता और उदारता भी है वहना केवल एक महान खिलाडी है बलकि एक महान इंसान भी है जो अपने संसाधनों और प्रभाव का उप्योग दूसरों की मदद करने के लिए करते हैं रोनाल्डो बच्चों के कल्यान, आपदा राहत और चिकित सा अनुसंधान का समर्थन करने वाले संगठनों को उदारता पूर्वगदान करते हुए धर्मार्थ कारणों को आगे बराने के लिए अपने प्लेटफॉर्म का लगातार उप्योग करते हैं उन्होंने कई बार अपने समय और धन को उन संगठनों के लिए समर्पित किया है जो बच्चों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए काम करते हैं चाहे वह प्राकृतिक आपदाओं के बाद राहतकार्य हो या गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए अनुसंधान रोनाल्डो हमेशा आगे रहते हैं वह युनिसेफ के गुडविल एमबेजडर हैं जो वंचित बच्चों के जीवन में एक ठोस बदलाव लाने के लिए अपने वैश्विक प्रभाव का लाब उठा रहे हैं युनिसेफ के साथ उनके काम ने उन्हें दुनिया भर के बच्चों के लिए एक प्रेरणा बना दिया है उन्होंने कई देशों की यात्रा की है जहां उन्होंने बच्चों के साथ समय बिताया और उनके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए काम किया उनकी उदारता दयालुता के व्यक्तिगत कार्णियों तक फैली हुई है रोनाल्डो ने कई बार व्यक्तिगत रूप से जरूरत मंद लोगों की मदद की है उन्होंने न केवल बड़े पैमाने पर दान किये हैं बलकि व्यक्तिगत रूप से भी लोगों की मदद की है, जिससे उनकी उदारता और दयालूता का प्रमाण मिलता है। उन्होंने एक बार फिलिस्तीनी स्कूलों के लिए धन जुटाने के लिए अपने गोल्डन बूट की नीलामी की थी। यह नीलामी एक महत्वपून राशी जुटाने में सफल रही, जिससे कई बच्चों की शिक्षा में मदद मिली। रोनाल्डो का यह कदम उनके दिल की गहराई से की गई उदारता को दर्शाता है। वो अस्पतालों में बीमार बच्चों से नियमित रूप समयते हैं। उनके चेहरों पर मुस्कान लाते हैं और आशा के संदेश देते हैं। रोनाल्डो का यह कार्य न केवल बच्चों के लिए बलकि उनके परिवारों के लिए भी एक बड़ी प्रेरणा है। उन्होंने कई बार बीमार बच्चों के इलाज के लिए भी धन जुटाया है। जिससे उनकी जिन्दगी में एक नई उम्मीद जगी है। उनके कार्य एक अनुस्मारक के रूप में कार्य करते हैं कि वास्तविक महानता व्यक्तिगत को पलबधियों से परे हैं। जिसमें दुनिया को एक बेहतर जगह बनाने की प्रतिबधता शामिल है। रोनाल्डो का जीवन और उनके कार्य हमें यह सिखाते हैं कि सच्ची महानता केवल व्यक्तिगत सफ़नता में नहीं बलकि दूसरों की मदद करने और समाज में सकारात्मत बदलाव लाने में है। उनके प्रयास हमें प्रेरित करते हैं कि हम भी अपने तरीके से दुनिया को एक बेहतर जगह बनाने के लिए काम करें। जिससे वे अपने खेल में सर्वश्वेष्ट परदर्शन कर सकते हैं। रोनाल्डो भी अलग नहीं है। उनके पास भी अपने अनुष्ठान और अंद्रिश्वास हैं जो उन्हें मानसिक रूप से तयार करते हैं। वह हमेशा अपने दाहिने पैर से पहले पिछ पर कदम रखते हैं। एक सूक्ष्म कार्य जो उनकी छविका पर्याय बन गया है। यह छोटा सा कार्य उनके लिए एक मानसिक संकेत है जो उन्हें खेल के लिए तयार करता है। हर फ्रीकिक से पहले वह एक गहरी सांस लेते हैं, ध्यान से गेंद को रखते हैं और अपने सिगनेचर स्टांस लेते हैं, पैर चोड़े पहलाते हैं, आत्म विश्वास की आभा विखेरते हैं। यह प्रक्रिया उन्हें मानसिक रूप से केंद्रित और शांत रखती है। यह रस्में केवल अंध्विश्वासों से कहीं अधिक हैं। ये मानसिक संकेत हैं जो उन्हें चरम प्रदर्शन की स्थिती में प्रवेश करने में मदद करते हैं, जिससे उन्हें ध्यान भंग करने और हाथ में काम पर ध्यान केंद्रित करने की अनुमती मिलती है। ये मानसिक तैयारी उन्हें खेल के दोरान किसी भी चुनौती का सामना करने के लिए तैयार करती है। शारिरिक और मानसिक रूप से विस्तार पर ये सूक्ष मध्यान समर्पन के स्थर को उजागर करता है, जिसने उन्हें उनके खेल के शिखर पर पहुंचाता है। ये ध्यान और समर्पन ही है जो उन्हें अन्य खेलाडियों से अलग वालता है और उन्हें उतक्रिष्टता की उखले जाता है। रोनाल्डो का ये ध्यान और समरपन के वो खेल के दौरान ही है, बलकि अभ्यास के दौरान भी दिखाई देता है। वह हर अभ्यास सत्र को गंभीरता से लेते हैं, हर छोटे-छोटे विर्णा पर ध्यान देते हैं, ताकि वे अपने खेल में सुधार कर सके। उनके प्रशिक्षन सत्र भी उनके मानसिक और शारीरिक तयारी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है वे अपने शरीर को मजबूत बनाने के लिए कड़ी महनत करते हैं लेकिन साथ ही अपने मन को भी तयार करते हैं ताकि वे खेल के दौरान किसी खूस्ति की पसामने कर साथ हैं यह समर्पन और ख़ान ही है जो रोणाल्डों को उनके खेल में उतकरिश्ट बलादा है उनके अनुष्थान और अनुश्वार केवल मानसिक संकेत नहीं है बल्कि उनके समर्पन और मेहनत का प्रतीग है प्रशंसा से कहीं आगे तक पहलेगी। उनकी उपलब्धियों की सूची लंबी है जिसमें कई लीग खिताब, चैंपियन्स लीग ट्राफियां और व्यक्तिगत पुरसकार शामिल हैं जैसे की बैलन डियोर जो उन्होंने कई बार जीता है। एक पीड़ी को प्रेरित किया है। उनकी ट्रेनिंग की दिन चर्या, अनुशासन और खेल के प्रति उनका दृष्टिकोन सभी के लिए एक मानक बन गया है। युवा खिलाडी उनके वीडियो देखकर सीखते हैं, उनके कदमों पर चलते हैं और उनके जैसे बनने का सपना देखते हैं। उनकी कहानी कड़ी मेहनत, लचीलापन और खुद पर अटूट विश्वास की शक्ति का प्रमाण है। उन्होंने हमें सिखाया है कि असफलताओं से हार मानने के बजाए हमें उनसे सीखना चाहिए और और भी मजबूत होकर वापस आना चाहिए। उनकी यात्रा में कई उतार चड़ाव आये, लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी और हमेशा अपने लक्षे की ओर बढ़ते रहे। लेकिन उनका प्रभाव खेल के धायरे से भी आगे निकल जाता है। उन्होंने अपने जीवन में कई सामाजिक कार कारणों को आगे बढ़ाने के लिए अपने प्लेटफ़ॉर्म का उपयोग किया हैं, जिस से लाखों लोगों को परोपकार को अपनाने और दुनिया में बदलाव लाने के लिए प्रेरित किया है। उनकी charity कारियों में बच्चों की मदद करना, शिक्षा को बढ़ावा देना और स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार करना शामिल है वह अपने संसाधनों का उपयोग उन लोगों की मदद के लिए करते हैं जिन्हें इसकी सबसे अधिक आवश्यक्ता है उन्होंने हमें दिखाया है कि महानता केवल व्यक्तिगत उपलब्धि के बारे में नहीं है बल्कि दूसरों का उत्थान करने और दुनिया पर सकारात्मक छाप छोड़ने के लिए किसी के प्रभाव का उपयोग करने के बारे में है उनकी महानता उनके खेल कोशल में ही नहीं बल्कि उनके दिल की उदारता में भी जलकती है वह हमें सिखाते हैं कि सच्ची महानता वह है जो दूसरों के जीवन को बहतर बनाती है क्रिस्टियानो रोनाल्डो सिर्फ एक फुटबॉलर से कहीं बढ़कर है वह एक वैश्विक प्रतीक एक परोपकारी और आने वाली पीडियों के लिए प्रेरणा है उनकी कहानी हमें ये याद दिलाती है कि हम सभी के पास दुनिया को बदलने की शक्ती है चाहे हम किसी भी क्षेत्र में हो वह हमें प्रेरित करते हैं कि हम अपने सपनों का पीछा करें कड़ी मेहनत करें और अपने समाज में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए अपने संसाधनों का उप्योग करें